नमस्ते, मेरे शिवोहम यूट्यूब चैनल पर आप सबका फिर एक बार स्वागत है आज की अपनी रेसिपी है रौ बनाना याने कच्चे केले का रवा फ्राय रेसिपी देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चलो देखे आज की यहाँ स्वादिष्ट रेसिपी इसके लिए मैंने लिए है तीन कच्चे केले ये महाराष्टर के बहुत ही फेमस और टेस्टी राजियरी केला है आप अपने यहाँ का कोई भी कच्चा केला ले सकते है अब हमें इसके इस प्रकार से छिलके निकालने हैं छिलके निकालने के बाद मैंने एक केले को बीच में काटा है और काटे हुए आधे केले के तीन पीसेस मैंने बनाए है इस तरह तीन केले के 18 पीसेस हो गए है हमें यह पीसेस एकदम पतले नहीं काटने बल्की मीडियम रखने है काटने के बाद हमें इसे नमक डालके आधा गंटा पानी में रखना है इससे इसके उपर जो काला स्टिकी सा रहता है जिसे हम मराठी में राप कहते है वो निकल जाता है और केला काला भी नहीं पड़ता आधे घंटे के बाद मैंने इन पिसेश को लगाने के लिये लिया है थोड़ा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हिंग, स्वाद अनुसार नम, गरम मसाला, धनिया और जीरा पाउडर, और थोड़ा सा अमचुर पाउडर अब मैंने इसे मिक्स करना है और केले के पिसेश को इस तरह से लगाना है इसके बाद मैंने लिया है थोड़ा सा फाइन सूजी या रवा और इस तरह से इस केले को लगा लिया है केले के पिसेश फ्राइ करने के लिए रेडी है अब मैंने पैन में तेल गरम करने के लिए रखा है तेल गरम होने के बाद एक एक पीस हमें तेल में छोड़ना है गैस लो मीडियम हीट पर ही रखना है ये पिसेश हमें डीफ फ्राइ नहीं करने है बलकि शैलो फ्राइ करने है तो इसी अनुसार हमें तेल डालना है पाँच मिनिट के बाद हमें ये पिसेश पलटी करने है अब हमें छीड़कना है थोड़ा सा पानी और उन्हें ध़क्के रखना है इसके हमारे केले के पिसेश अच्छे पकेंगे और शॉक्त भी बनेंगे पाँच मिनिट के बाद आप देख सकते हैं कि मेरी चूरी बीना चिप के बाहर आ रही है याने अब हमारा रौ बनाना फ्राइ रेडी है ये हम रोटी के साथ भी खा सकते हैं साइट डिश के तोर पर भी खा सकते हैं और मन करें तो शाम के चाय के साथ भी खा सकते हैं कैसे लगी आज की रेसिपि आपको कमेंड करके जरूर लिखना